पांचाल नरेश अकस्मात स्वेंवर परंद वासुदेव इतनी शीगरता से इतना बड़ा प्रबंद कैसे हो पाएगा आप उसकी चिंता ना करें पांचाल नरेश युक की धारा को जो परिवर्तित करने आई है उसका स्वेंवर भी युक का सबसे विशाल स्वेंवर होगा स्वेंवर का उत्तरदाईत स्वेंव वासुदेव समहा लेगा ये श्रिष्टी का सबसे अधिक स्मरन किया जाने वाला स्वेंवर होगा पांचाल नरेश तो आपको श्रिष्टी के सभी योधाओ को आमंत्रित करना ही होगा उनमें मित्र भी होंगे और शत्रु भी होंगे मित्रों का स्वागत आप करेंगी पांचाल नरेश और शत्रों से पांचाल की रक्षा करने का उत्तरदाईत मेरी चतुर रंगनी नरायनी सेना का होगा परंतु वासुदेव प्रश्न ये उठता है कि संसार के सर्वश्रेश्ट योधाओ में से हमारी पुत्री जुरौपती के लिए सर्वश्रेश्ट वर का चुनाव कैसे होगा सर्वश्रेश्वर का चुनाव तो परिक्षा से ही हो सकता है पांचाल नरेश जिस याग सेने को पाने के लिए आपने इतना परिश्रम किया उससे विवाह करने के लिए उतना ही उच्चा मान डंड होगा द्रौपती को वही पा सकेगा जो एक असंभव दिखने वाले लक्ष को साथ सके और वो असंभव लक्ष क्या होगा वासुदे वो लक्ष ना कथा में किसीने सुना होगा ना स्वप्न में किसीने देखा होगा ना कल्पना में किसीने सोचा होगा युग के सबसे स्मर्णिय स्वयमवर का निमंतरन भी सबसे विलक्षन होगा ये निमंतरन नहीं चेतावनी होगी कि अगनी सुताह याग किसेनी से विवा करने के इच्छा वही रखें जिनमें अगनी की ज्वालाओं से खेलने का साहस है सबसे आवश्चिक बात हस्तिनापुर को ये निमंतरन भिजवाना मत भूलिएगा पांचाल की ओर से आपके लिए युवराज इसमें क्या हो सकता है आप दुर्योजन हस्तिनापुर के युवराज के समक्ष इतना बड़ा दुस्साहस ये दुस्साहस नहीं है गांधा राज, ये संदेश है संदेश? कैसा संदेश? वीरो का आप पूशन है धीर मनुष ही वो पा सकता है जिसका वो अधिकारी है ये स्वयमबर इस युग का सबसे बड़ा स्वयमबर होगा चुकि संसार का सबसे बड़ा और सच्चा युद्धा है पांचाल राज की कन्या का वरन करने का सवभाग्य प्राप्त कर सकेगा परन्तु समारन रहे ये स्वयमबर एक अगनी परिक्षा से धखोगा वो अगनी जो पवित्र को अधिक पवित्र करती है और आपवित्र का नाश करती है निमंत्रण आया है मामश्री जाना होगा परन्तु अकेले नहीं क्यों आपको मेरे बल पर श्वास नहीं है मामश्री हाँ है परन्तु उसकी माया पर नहीं इस संसार में एक वो ही है जिसको लेकर मैं सदय वचिंतित रहता हूं और वो इस स्वयमबर में अवश्य आएगा कौन बताईए मामश्री वासुदेव क्रिष्ण वासुदेव क्रिष्ण वासुदेव क्रिष्ण वो वो कब कहां क्या कर जाएं कुछ कहां नहीं जा सकता राजनितिग्यों में महा राजनितिग्यों कूट नीती में महा कूट नितिग्यों योधाओं में महा योधा और चलियाओं में महा चलिया है वो तुम तो जानते हैं महा बली जरासन को कैसे नचाया है उसने आज तक महा माश्री उसकी काट तो मेरे पासों के पास भी नहीं वो तुम्हारे साथ कोई खेल न कर बैठे इसलिए तुम अकेले नहीं जाओगे न और हाँ पांचाल अब मित्र नहीं शत्रूराज है और तुम दुरुपत के शत्रूराज के यूराज फिर क्या किया जाए मामाश्री इस समय तुम्हें अपने धनुर्धारी मित्र की सबसे अधिक आवश्यक्ता है अर्था करण की मैं तुमसे और राजवंच के सभी कुछ चक्र और चेष्टां उसे अपना बंदन तोड़ता हूं आज के पस्चा हमारा कोई संबन नहीं मैं सदा के लिए तुम्हारा साथ छोड़ कर जा रहा हूं आएगा अवश्य आएगा सच्मा मश्री हाँ मेरी एक चाल से करण तुमसे दूर हुआ अब मेरी ही एक चाल से वो वापस भी आएगा यदि मेरी बात मानोगे तो तो ना केवल तर्ड वापस आएगा बलकि तुम्हारा त्याग करके कभी नहीं जाएगा घंड को वापस अपने जीवन में लाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ मामाश्री कुछ भी कर दो कर दो झाल कर दो वापस प्याएगा प्याएगा प्याएव्ड़ या तो वापस याएव्ड़ वापस इवड़ श्तिखिया और्म के रधन मेरे का ट tecn visas कि अ्षॉँ हईक ती है और एक भाय पहर जो असबल हुआ उस समय ना तुम्हारी रक्षा कर पाया था और इस समय ना कुंती मागी परिवर्थन कस अपने देखने बाला अन्याय का प्रतिकार करने का पचन देने वाला जे करन नियाती की कसोटी पर असपर होगे है परिवर्थन लाने अन्याय का प्रतिकार कर पाना यदि इतना सरल होता है कोई भी कर लेटा उसके लिए राधे को इतना परिश्रम करने की इतना कश्ट सहने की कोई आवशक्ता नियाती की कसोटी पर असफल तब होंगे जब परिवर्थन का अपना स्वपन छोड़ दें राजकुमार दुर्योधन का साथ ठोड़ कर नहीं परिवर्थन के अपने लक्ष से दूर तो नहीं जा रहे हैं मैंने दुर्योधन का साथ छोड़ा जोकि नीती की स्थाबना अनीती का साथ देकर नहीं कर सकते हैं मैं जन पर कर्म की श्रेश्ठा सित करना चाहता हूं और वो अनुचित कर्म के साथ नहीं हो सकती यदि अंग का मुकुट त्याग दिया तो आपके दायत्व का क्या हो? मैंने मुकुट को छोड़ा है अपना दायत्व नहीं परिवर्थन के लिए मेरा संखर्ष सदा रहेगा तो अंग हो या भुगतग्राम क्या अंतर पड़ता है? जब आपके प्रयास के लिए अंग या भुगतग्राम में अंतर नहीं है तो हस्तेनापूर क्यूं नहीं? आप ही कहते थे ना कि परिवर्थन सोच से प्रारम होता है और जिस राजकुमार दुर्योधन ने आपकी सोच का साथ किया शकुनी उसकी सोच को मेला करना मार दुर्योधन आपके मित्र है यदि आप उनके साथ रहे तो कदाचित उन्हें अनुचित मार्क पर जाने से रोपद दुर्योधन का साथ छोड़ना उचित प्रतिक्रिया हो सकती है परन्तु क्या ये उचित हल है? मैंने दुर्योधन का नहीं उसके कर्मों का उसके निर्ने का साथ छोड़ा है एक योध्धा मित्र के लिए मैं संसार में किसी के भी विरुत खड़ा हो सकता परन्तु शड्यंत कारी के लिए नहीं कभी नहीं यदि दुर्योधन अंगराश जिवराश दुर्योधन ने अपने आपको कक्ष में बंद कर लिया है और कक्ष में अगनी लगा दी है शेगरी चलिए अनुच दुर्योधन मेरे पुत्र दुर्योधन बहार आजाओ पुर्योधन पिछी आटिये पुत्र पुत्र यह क्या किया तुमने जोहें अगनी कान क्यूं किया एक अगनी कान था पहले किया था परंतु उसने मेरे शत्रों के साथ साथ मेरे परमित्र को भी मुझ से चेन लिया और अब यह अगनी कान है मेरे अश्यत आपकी अगनी कान भाराओ नहीं तुम्हें उपचार की आवशकता है मेरा अपचार केवल मेरा मित्र है पर से वशको बैठा था और इसलिए मैं मामाशी के देखावे में आ गया अब इन बातों का कोई लाग नहीं अब इन बातों का कोई लाग नहीं जिसमें अपना भाण वापस लाने की शम्ता है और वो तॉम हो मित्र तॉम हो वो मेरी बात मानो आग बढ़ रही है पार आओ नहीं मैं तक बहार आउंगा जब तुम्हारी शमा पालूंगा परना इसी अगरी में पास पहुचाँगा तुम्हें दो प्रिड़ा उठाया है न मित्र परिवर्तन का तो मुझे एक अफसर तो दो ताकि मैं ये सित करपाऊ मेरा अमन में परिवर्तित हो गया है भार आओ तुम्हें मुझे शमा किया तुम्हें मुझे शमा किया अपना हाथ दो पजाए हाथ दो पस हो गया पस हो गया मेरे होने वाले संप्राट आ बाहर आ जाओ ये हमारे योजना का भाग नहीं था पस हो गया भी नहीं अगनी बढ़ रही है तुम्हारा अंध हो जाएगा मेरे होने वाले संप्राट पाहरा जाओ ये योजना अस्थ हो जाए बस मेरी मित्रताब के किसी व्योजना का भाग है भी ये इमामाश शनी ये एक पाश्चाताब है मित्र का फाश्चाताब एक जिसने अपने मित्र को ठेश पोचाई है मैने मैने बहुत से बाप किए पर नतु उनका मूल्य मैं तुम्हें खोकर नहीं चुखाना चाहता बोलो कर तुम मेरे साथ हो हाँ केवल हा नहीं मुझे वचन दो के हर परिस्तिती में तुम मेरे साथ दो के मैं वचन देता सोकन दिखाओ अपने अनुच की कि तुम मुझे कभी अकेला नहीं जोड़ो के मैं शोन की सोकन दिखाता कि मैं अपने मित्र को अकेला नहीं छोड़ूगा अब अपना हाथ आगे बढ़ाओ मित्र हाथ आगे बढ़ाओ हमत् चाहँ टूमत् प्रंजन गराद्म धिली अपने शोड़्यों प्रंजन गराद्म अपना चाहँ आये खेड भीकितम, आजे नाज्वती दीखिल्दे आये खेड भीकितम, आजे नाज्वती दीखिल्दे मित्र, एक वचन तुम लें मुझे दिया, पर अब एक वचन मैं तुम्हें देथा हूँ. आज के बाद कभे कोई कुछ अकर नहीं रचूँगा. कभे कोई ऐसा कर्म नहीं करूँगा, जो तुम्हारी द्रिष्टी में, अनुच्य दो, तब तक नहीं, जब तक कोई मुझे उकसाएगा नहीं, मैं वचन देता हूँ. हूँ. हूँ.